दोस्तों नमस्कार सुवागत है आप सवी का अपना चैनल आई एंटी हिंदी टेक में जैसा कि हम सवी को पता है कि निशनल वोटर सर्विस पोटल के तरब से और आप लोगों को यह भी पता होगा कि पूराना वोटर कार्ड ऑनलाइन डाउनलोड नहीं हो रहे हैं जो यहाँ पर नममबर 2020 के बाद रजिस्टेशन कम्पलीट किये हैं उनका बना हुआ है वही जो है डाउनलोड कर पाएंगे अब यहाँ पर आप लोगों को यह भी पता होगा कि इनके तरब से एक फरवरी 2021 का समय दिया गया था उस समय को पोश्ट पॉंट कर दिया गया है यानि कि उसे आगे बढ़ा दिया गया है तो आप लोगों को इस वीडियो भी इसके बारे में जानकारी देने बाले हैं कि आखिर पुराना वाला वोटर आईडी काड कब से डाउनलोड होना स्टार्ट होगा और EQYC कम्पलीट आप लोग कैसे कर पाएंगे उसमें क्या परकिरिया आपको करना पड़ेगा क्या कोई डुकुमेंट लगेगा या फिर नहीं लगेगा तो आप वीडियो के अंत तक बने रहें लास्ट में मैं आपको जो है कस्टूमर केर का कॉल्ट रिकॉर्डिंग भी सुनाओंगा लेकिन सबसे पहले जो हम बात बता रहे हैं उसे आप धियान से सुनिए देखिए दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं EKYC के बारे में आप लोगों को मैं बता दू कि EKYC सेवा जो है आप लोगों को मिलना इस्टार्ट हो जाएगा फरवारी मन्त के लास्ट नहीं तो मार्च मन्त के फरस्ट बीक में जी हाँ के face authentication से ekyc complete होगा जी हाँ ध्यान से सुनिएगा आपका जो face रहेगा उसके authentication से आपका जो ekyc है वो complete किया जाएगा जो की customer के तरफ से बताया गया उसके अनुसार से हम यह बात आपको बता रहे हैं यहाँ पर आपको जो है face authentication करना पड़ेगा जब आप ekyc वाले options पर क्लिक करोगे उसके बाद face verification किया जाएगा और face verification हो जाने के बाद आपका जो ekyc है वो complete हो जाएगा ekyc करते वक्त आप अपना mobile number email address भी काफी आसानी से update कर पाऊगे तो जिसके voter id card में mobile number या फिर email address update नहीं है link नहीं है वो जो है ekyc के मदद से काफी आसानी से अपना mobile number और email address को आसानी से link कर सकते हैं और update भी कर सकते हैं ताकि वो जो है eepic download के समय mobile number पर आए हुए OTP को submit करके अपना voter id card pdf रोप में आधार card की तरह download कर सके तो यहाँ पर ekyc की सुविधा भी आप लोगों को पहले मिलेगी जहाँ पर आप लोग पुराना वाला voter id card का ekyc कम्पलेट करके mobile number चाहो तो link कर सकते हो और face authentication कम्पलेट करके आप अपना ekyc को कम्पलेट कर सकते हैं अब यहाँ पर सवाल आता है कि पूराना वाला voter id card कब से download start होगा कब से हम लोग download कर पाएंगे हाला कि date को postpone कर दिया गया जो कि एक फरवारी 2021 डेट बताया गया था सभी के लिए उसे postpone कर दिया गया है और postpone करने के बाद उम्मिद यही है कि फरवारी मंत के last week या फिर मार्च मंत के first week में आपको यहाँ सुधा मिल साएगा जहां पर सब कोई अपना eepic download कर पाएंगे यानि कि voter id card digital format में download कर पाएंगे pdf रूप में download कर पाएंगे जैसे आधार का download करते हैं सेम उसी परकार से और उसे जो है किसी भी काम में लगा सकते हैं जो कि वो violent document है तो customer care से यही ख़वर मिल पाई है कि आप जहें अपना voter id card download काफी आसानी से कर पाएंगे जो कि इस मंत के last week में नहीं तो आप जहें मार्च मंत के first week में काफी आसानी से download कर पाएंगे और आप अपना EKYC भी काफी आसानी से complete कर पाएंगे अब दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोगों को call recording सुनार देना चाहूँगा ताकि आप लोग भी confirm हो सके कि आखिर जो है customer care अधिकारी ने क्या कहा है अभी आप customer care अधिकारी के पास call करोगे तो ज़दा तर call इसे से related ही कि service कव available होगा कब से हम लोग EKYC complete कर पाएंगे और कब से सभी water ID card को download कर पाएंगे क्या जा रहा है जी सर वोटर ID card सरफ अभी उनी के ही download हो रहे हैं जिन्होंने समरी रिविजन पीरेड में अपलाई करा है नवंबर देसंबर में जिनके पुराने है डेट को postpone कर दिया गया है मार्च की first week पोस्पोंड हो गया वन फरवरी से होना था पोस्पोंड कर दिया गया फरवरी एंड से चालो हुगा कोतम जी या तो मार्च की first week से अच्छा ये जो है मतलब EKYC कब से होगा मार्च की first week या फरवरी एंड से तो मेडम इसका कुछ प्रोसेस है पता EKYC का मतलब आधार से करनी है या फिर कोई document अपलोड करनी है पेस से बाटम बायोमेट्रिक होगा आपके फेस से पेस और थांटिकेस होगा फेस से आपके फेस से बायोमेट्रिक किया जाएगा और उसमें कौन कौन से डोकुमेंट लगेंगे कोई डोकुमेंट नहीं लगेंगे वाले फेस और थांटिकेस किया जाएगा जी तो ये भी मतलब उसी समय से स्टार्ट होगा जी अच्छा मैडम और एक और बात जानना था जैसे पुराना जो भी मतलब वोटर आइडी काड है तो जो यह भी डाउनलोड नहीं हो रहा है मतलब नमंबर के बाद वाला डाउनलोड हो रहा है पहले वाला नहीं हो रहा है तो नमंबर के पहले वाला सभी वोटर आइडी काड का फेस और टिकेट करना होगा या फिर अब जो अपलाई हो रहा है उसका भी करना होगा अग में मुबाइल नंबर नहीं दिया गया था फिर और फिर दोगों को एक फिक्सड समय कहने का मतलब है कि आपको इस मत के लास्ट वीक में देखना है या फिर अगले मत के फरस्ट वीक में आपको ट्राइ करके देखना यहाँ पर डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा और जब डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा तो फिर मैं एक डीटेल में वीडियो जरूर बना दूँगा इस वीडियो में हमने आपको डीटेल पुर्वा की जनकारी प्रदान कराया है उम्मिद करेंगे कि आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए सेर करिए और यदि इस वीडियो से जूड़ी कोई भी सवाल होता है तो वीडियो के नीचे कमेंट करना बिलकुल भी ना भूले मिलते हैं फिर एक ने वीडियो में हमें दीजिए इजाजा तब तक के लिए गुड़ बाई दराज में रहता था और कभी कभी गुम भी हो जाता था लेकिन अब मैं डिजिटल हो गया हूँ हमेशा साथ रहता हूँ रहोगे क्यों नहीं, इजी हो, आसान हो, हम सब की पहजान हो अब वोटर कार्ड हुआ डिजिटल आप भी आज ही अपना वोटर कार्ड मोबाईल से लिंक करें डिटेल्स चेक करें, ऑथेंटिकेट करें और डाउनलोड करें इसके लिए www.voterportal.eci.gov.in या www.nvsp.in या वोटर हेल्पलाइन मोबाईल आप पर जाएं